Hello everyone, welcome to my channel. So guys, आज की वीडियो में देखेंगे इस डबल लेयर designer kurti की cutting stitching बहुत ही आसान तरीके से step by step. So guys, ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। काफ़ी सब्सक्राइबर इंस्टाग्राम पर मुझे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आप इस तरह की कुर्ती की ट्यूटोरियल बनाइए। तो बेसिकली ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके कमेंट ज़रूर करें। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अब देखिए कुर्ती का जो मेजरमेंट है वो इस तरह से रहेगा। यहाँ स्क्रीन पर आप मेरा मेजरमेंट देख सकते हैं और इसका जो साइज़ है आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं। बच्चों के लिए भी बना सकते हैं, बड़ों के लिए भी। बस आपको वीडियो में दिखाया गया तरीके को फॉलो करना होगा। अब बात करते हैं कुर्ती के मटेरियल की। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ मीटर ये वाइट कलर की लेस ली है। अगर आप लेस का जो चौड़ाई है वो ज़्यादा लेंगे तो और अच्छा रहेगा। मेरी लेस की चौड़ाई लगभग सवा इंच है। इसके बाद स्लीव में लगाने के लिए यहाँ पर मैंने आधा इंच चौड़ी इलास्टिक ली है। सो ये हमारी आधा इंच चौड़ी इलास्टिक है, अपनी कलाई के हिसाब से लगाएंगे। अब कुर्ती में जो इनर लिया है वो मैंने दो मीटर सैंटून फैब्रिक लिया है। आप इनर को आ, कोई भी फैब्रिक में बना सकते हैं। और कुर्ती बनाने के लिए मैंने यहाँ पर साढ़े चार मीटर जॉर्जेट फैब्रिक लिया है। अब सबसे पहले हम टॉप पार्ट के लिए फोर फोल्ड करके फैब्रिक निकाल लेंगे, जितनी भी लंबाई चौड़ाई चाहिए, और इतना ही हमने अपना लाइनिंग वाला फैब्रिक लेना है। तो दोनों की फोल्ड वाल, वाली साइड एक तरफ रखेंगे और ओपन साइड एक तरफ। फैब्रिक की जो चौड़ाई है वो मैंने लगभग ग्यारह इंच के अराउंड ली है और इसकी जो लंबाई है वो मैंने सिक्सटीन इंच ली है। पंद्रह इंच पर टॉप पार्ट में रेडी करूँगी तो एक इंच हमने मार्जिन का एक्स्ट्रा लेना होगा। इसके बाद शोल्डर का हाफ लेंगे तो मैं साढ़े छः इंच ले रही हूँ और नेक की विड्थ मैंने ढाई इंच ली है। आप अपने नेक की चौड़ाई अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। अब शोल्डर से हमने हाफ इंच कंधे डाउन के लिए मार्क करना है और इन दोनों मार्क को हमने इंची टेप रख के इस तरह से तिरछा करके मिला देना है। इसके बाद हम आर्म होल की लेंथ लेंगे तो पहले आगे की तरफ सीधा मार्क करेंगे और एक मार्क हम ऊपर ले जाकर यहाँ मिला देंगे। अब हमने अपने आर्म होल की शेप देनी है तो पहले हम बैक आर्म होल की शेप देंगे और हाफ से पौन इंच अंदर की तरफ फ्रंट आर्म होल की शेप देंगे। इसके बाद देखिए यहाँ से हम अपने बस्ट का फोर्थ पार्ट मार्क करेंगे। जितना भी आपको बस्ट साइज़ चाहिए उसको फोर से डिवाइड करना है और मार्क करना है। और यहाँ से हमने कमर का फोर्थ पार्ट मार्क करना है। तो टेन पर मैंने बस्ट लिया है और एट पर मैंने कमर ली है। दोनों को इस तरह से मिला देंगे और आगे से डेढ़ से दो इंच मार्जिन ऐड कर लेंगे। तो एक हमारा फिटिंग का मार्क है और एक कटिंग का। कटिंग वाले मार्क के ऊपर की तरफ हमने लगभग एक इंच मार्क करना है और इस मार्क को पीछे की तरफ कर्व शेप में मिला देना है। इससे हमारी कुर्ती के साइड के कॉर्नर नहीं लटकेंगे। इसके बाद हम अपने नेक की विड्थ ले लेंगे तो मैंने ढाई इंच ली है। बैक नेक की जो लेंथ है वो मैं फाइव इंच लूँगी और फ्रंट नेक की लेंथ मैंने साढ़े छः इंच ली है।
नेक की लंबाई चौड़ाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं और नेक को आप बुकरम पे भी बना सकते हैं। मैं अस्तर में बना रही हूँ तो फ्रंट नेक में स्क्वायर बना रही हूँ, तो जितना ऊपर से चौड़ाई ली है फ्रंट के लिए उतनी ही चौड़ाई मैं नीचे से लूँगी और बैक नेक को मैं राउंड शेप में बनाऊँगी। अब सबसे पहले हमने बैक वाली साइड में कटिंग करनी है, बैक नेक और बैक आर्म होल से। सो इस तरह से पहले मैं बैक नेक पर कट कर लिया है। अब देखिए ये हम इसको ओपन कर लेंगे और दोनों में से एक एक लेयर निकाल लेंगे और दो लेयर को वापस से हम फोल्ड करेंगे, जिसमें नेक की शेप और आर्म होल की एक्स्ट्रा कटिंग कर लेंगे। तो फ्रंट नेक में स्क्वायर बना रही हूँ इस तरह से। इसके बाद हमने आर्म होल की एक्स्ट्रा कटिंग भी कर लेनी है। तो इसी के साथ ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट बन गया है। अब इसका नेक फिनिश करेंगे तो बहुत ही आसान है क्योंकि हम अस्तर में बना रहे हैं। दोनों को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे अच्छे से मिलाकर और एक पैर का दबाव लेकर हमने अपने नेक की शेप में एक सिलाई लगा देनी है। इसके बाद इसमें कट लगाकर सीधी तरफ टर्न कर लेंगे और इसी तरह से हम अपना बैक नेक भी फिनिश कर लेंगे। सो गाइज़ ये हमारा टॉप पार्ट कंप्लीट हो गया है। इसके बाद हम अपनी स्लीव कट करेंगे। तो स्लीव कट करने के लिए मैंने फैब्रिक को फोर फोल्ड कर लिया है और स्लीव की लेंथ आप अपने हिसाब से थोड़ी बहुत ज़्यादा कम कर सकते हैं। मैंने 21 इंच की लेंथ ली है और विड्थ मैंने इसकी साढ़े दस इंच ली है। अब यहाँ से हम अपने आर्म होल की शेप देंगे। तो पहले मैंने यहाँ तीन इंच पर मार्क किया और इसके बाद मैं नीचे से भी तीन इंच पर मार्क करके आर्म होल की शेप दे दूँगी। और आर्म होल की जो चौड़ाई है वो मैंने लगभग साढ़े नौ इंच ली है। तो आर्म होल की चौड़ाई भी बिल्कुल नॉर्मल उतना ही लेना है जितना हम लेते हैं, बस स्लीव की ओपनिंग की साइड से मैंने साढ़े दस इंच लिया है। अब यहाँ से हमने इसकी कटिंग कर लेनी है जो हमने स्लीव की शेप दी थी। तो देख सकते हैं आप स्लीव की जो मोरी है वो मैंने साढ़े दस इंच ली है। अब यहाँ से हम फोल्ड करने का कट लगा लेंगे, जितना भी हमें स्लीव ओपनिंग फोल्ड करनी है। तो मैंने एक इंच कपड़ा फोल्ड करना है। इसके बाद इसके ऊपर तीन से चार इंच पर एक मार्क करेंगे। तो मैं तीन इंच पर मार्क कर रही हूँ। तो इस मार्क पर हम नॉचेज़ लगा लेंगे क्योंकि यहीं पर हमने लास्टिक लगानी है। सो चारों लेयर में ये हमारी नॉचेज़ आ गई हैं। अब इनको ओपन कर लेते हैं। तो देखिए पहले तो हम स्लीव की ओपनिंग जो है वो फोल्ड कर लेंगे, उसके बाद हम लास्टिक लेंगे। लास्टिक अपनी कलाई के हिसाब से लेनी है, जितनी भी हमें लास्टिक की फिटिंग चाहिए उससे दो इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे लेंथ में। इसके बाद दोनों पीस की लेंथ को बराबर कट करेंगे तो ये दोनों स्लीव के लिए होगी। अब हमने देखिए जो तीन इंच पर नॉचेस लगाए थे यहाँ पर हमने ये लास्टिक रखनी है और इस तरह से दो सिलाइयों के साथ इसको अटैच कर देना है। अब फर्स्ट लेयर कट करने के लिए मैंने डेढ़ मीटर फैब्रिक को किनारे वाली साइड से डबल फोल्ड किया। इसके बाद हम इसको चौड़ाई में फोर फोल्ड कर लेंगे। तो ये हमारा एक स्क्वायर पीस बन गया है। इसकी लंबाई चौड़ाई तीस इंच है। मेरे फैब्रिक का अरज साठ इंच था, इसलिए मैंने इसको डेढ़ मीटर काट कर स्क्वायर पीस में फोल्ड कर लिया है। तो चारों तरफ से ये तीस इंच की लेंथ और विड्थ रहेगी। इसके बाद इसी के बराबर यानी डेढ़ मीटर एक और पीस लिया है मैंने। अब बिल्कुल इसी तरह से मैं इसको फोल्ड करूँगी और इसके ऊपर बिछा लूँगी। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ डेढ़ मीटर के दो फैब्रिक पीस लिए हैं जिनको हम इस तरह से अच्छे से बिछाकर सेट कर लेंगे। कोई भी इसमें सिलवट नहीं होनी चाहिए। सो यहाँ देख सकते हैं ये हमारी आठ लेयर हैं।
अब यहीं से आप अपनी कुर्ती की लंबाई को कम ज़्यादा कर सकते हैं, यानी जो पीस मैंने लिए हैं इनकी लंबाई आप कम कर सकते हैं या ज़्यादा कर सकते हैं। अब फोल्ड वाले कॉर्नर से यहाँ से हमने अपने कमर का फोर्थ पार्ट मार्क करना है। तो कमर की जो फोर्थ पार्ट है मेरी कुर्ती का वो आठ इंच है। तो पहले मैं इस तरह से साढ़े पाँच इंच की लेंथ पर ये एक कर्व शेप में मार्किंग करूँगी। इसके बाद मैं इसको चेक करूँगी इसकी गोलाई कितनी है। तो इसकी जो गोलाई है वो अभी थोड़ी ज़्यादा है, तो इस मार्क से लगभग पौन इंच ऊपर की तरफ मैं एक और मार्क करूँगी। सो गाइस, इस तरह से आप अपनी कमर की गोलाई मार्क कर सकते हैं, यानी कमर का फोर्थ पार्ट मार्क कर सकते हैं। तो टोटल मुझे आठ इंच चाहिए, तो अब ये आठ आठ इंच है। सो यहाँ से हमने इसकी कटिंग करनी है। इसके बाद इस वाले मार्क पर हम अपने टॉप पार्ट की रेडी लेंथ रखेंगे और फर्स्ट लेयर की लेंथ ले लेंगे, जितनी भी हमें चाहिए उससे एक इंच प्लस करके। तो मैं थर्टी थ्री इंच पर इसको रेडी रखूँगी। तो यहाँ पर मैं इसको थर्टी फोर इंच पर मार्क कर दूँगी, क्योंकि एक इंच हमें मार्जिन में चाहिए। तो फर्स्ट लेयर हमारी थर्टी थ्री इंच पर रेडी होगी। अब यहाँ कॉर्नर से जो भी लेंथ आई है इस लेंथ को आगे फॉलो करेंगे इस तरह से और मार्क करते जाएंगे। ऊपर कॉर्नर से नीचे तक मैं ट्वेंटी फोर इंच यानी चौबीस इंच की लेंथ पर मार्क कर रही हूँ। अब जो भी हमने मार्क किया है इसको एक बार चेक कर लेंगे और इन सभी को अच्छे से डार्क कर लेंगे। सो ये हमारा एक फुल सर्कल कट हो गया है फर्स्ट लेयर के लिए। कटिंग करते हुए हमने ध्यान रखना है ऊपर की जो फोर लेयर है यानी चार परत उनको ही कट करना है, नीचे की जो चार लेयर है उनको कट नहीं करना है क्योंकि वो हमारी सेकंड लेयर बनेगी। सो ये इस तरह से देख सकते हैं आप, ऊपर की चार लेयर कट किए हमने। अब नीचे वाली लेयर को हमने अब मार्क करना है, तो इससे मैं पाँच इंच एक्स्ट्रा लूँगी, यानी जिसमें हम कर्व बनाएंगे, जो जिगजैग बनेंगे, उसको मैं पाँच इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ। सो ऊपर से मैंने यहाँ कमर से टॉप पार्ट की रेडी लेंथ रखी। अब यहाँ पर हम अपनी लोअर लेंथ यानी सेकंड लेयर की लेंथ टोटल चेक कर लेंगे, जितनी भी कुर्ती की रेडी लेंथ चाहिए उसी के हिसाब से मार्क करेंगे। तो आप यहाँ अंदाज़ा लगा सकते हैं फर्स्ट लेयर से साढ़े पाँच इंच मैंने एक्स्ट्रा ली है। अब आप कितनी लेंथ चाहते हैं उससे कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ऊपर कॉर्नर से नीचे तक ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव इंच पर मैंने मार्क किया है। अब इन सभी मार्किंग को डार्क कर लेंगे और इसकी भी हमने इसी तरह से कटिंग कर लेनी है। सो गाइज़, दोनों घेरों को मैंने फुल सर्कल में कट किया है। इसके बाद जो हमने कमर का मार्क किया था उस पर कट करना है, तो यहाँ एक्स्ट्रा नहीं कट करेंगे, जितना हमने मार्क किया था उतना ही कट करना है। इसके बाद ये देख सकते हैं फर्स्ट लेयर जो है वो मेरी उन्नीस इंच की लेंथ पर है और सेकंड लेयर मेरी साढ़े चौबीस इंच की लेंथ पर है। तो कुर्ती की जो रेडी लेंथ है वो यहाँ हमारी आ गई है। अब ये ऊपर वाली लेयर देख सकते हैं आप, मैं ओपन करके दिखा देती हूँ।
ये हमारी ऊपर वाली लेयर है, इसको हम साइड में रखेंगे। इसके बाद हमने सेकंड लेयर में जो कर्व बनाने हैं उसके लिए देखिए घेरे को पहले एक बार फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से बराबर पकड़ के यहाँ पर नीचे से हमने फोल्ड किया। अब एक बार और फोल्ड कर लेंगे, तो मैंने दो, दो बार फोल्ड किया है। अब देखिए नीचे से जो घेरे की गोलाई है, यहाँ इंची टेप सीधा रखेंगे और जितनी भी लेंथ आई है उसको हाफ कर लेंगे। सो इंची टेप को फोल्ड करके हाफ करके मार्क करना है। अब दोनों साइडों से हमने ऊपर की तरफ लगभग तीन इंच पर मार्क करना है। सो इस साइड से भी मार्क किया और इस साइड से भी मार्क करेंगे। अब इन दोनों मार्क को नीचे जो सेंटर में हमने मार्क किया है यहाँ गोलाई देते हुए मिलाना है। सो गाइज़ ये मार्क मैंने कर्व शेप में फ्री हैंड से दिया है। आप चाहें तो डायरेक्ट इंची टेप रखकर इस तरह से मार्क कर सकते हैं। उसके बाद इसमें हल्की सी दोनों साइड से गोलाई दे सकते हैं। अब जो हमने मार्किंग की है इसकी कटिंग कर लेंगे। सो उम्मीद करती हूँ आपको ये वाला पार्ट अच्छे से समझ आ गया होगा। तो कटिंग करते हुए जो लेयर है वो काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए हमने कटिंग करते हुए थोड़ा धीरे धीरे करना है, क्योंकि ये सीज़र में हमारा जो फैब्रिक की मोटाई है वो ज़्यादा हो गई है तो ये परेशान करेगी, तो कटिंग हमने धीरे धीरे करनी है। इसके बाद मैं ओपन करके दिखा देती हूँ। कट करने के बाद जो इसका लुक है वो कुछ इस तरह से आएगा। अब इनकी गोलाई को आप जितना ज़्यादा शार्प रखना चाहते हैं उतना रख सकते हैं, जितना भी ऊपर मार्क करना चाहते हैं, यानी मैंने तीन इंच पर पिक किया, आप चार पर भी कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा सेकंड लेयर जिसमें हमने नीचे जिगजैग यानी कर्व बनाए हैं। इसके बाद इसके ऊपर वाली जो लेयर है वो हमने कट की है, वो भी मैं आपको ओपन करके दिखा देती हूँ। तो ये देख सकते हैं ये इसके ऊपर वाली लेयर हमने कट की थी। सो दोनों जो हैं वो हमने फुल सर्कल कट किए हैं, यानी जो उसकी गोलाई है वो फुल है और इसमें कोई भी कट सेंटर में जॉइंट नहीं आएगा। ये दोनों घेरे कुछ इस तरह से आएंगे। इसके बाद देखिए हमने घेरे के लिए जो लाइनिंग कट करनी है, तो मेरे पास जितना फैब्रिक बचा था दो मीटर से उसको मैंने डबल फोल्ड कर लिया है। इसके बाद इसको भी हम ट्रायंगल शेप में फोर फोल्ड कर लेंगे। तो घेरे की जो लेंथ है वो ज़्यादा नहीं चाहिए, बट यहाँ थोड़ा मुझे घेरे की लेंथ कम पड़ रही है, तो आगे से जो फैब्रिक एक्स्ट्रा है इसको यहाँ पर मैं डबल फोल्ड कर लूँगी। फोल्ड करते हुए आधा इंच एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करेंगे। अब यहाँ से हमारे जो घेरे की लेंथ है वो अच्छे से आ जाएगी। इसके बाद हमने यहाँ पर कमर का फोर्थ पार्ट प्लस एक इंच मार्क करना है, तो मैंने नौ इंच मार्क किया। अब खुली तरफ से जो भी लेंथ आई है पीछे की तरफ राउंड शेप में मार्क करेंगे और इसको डार्क कर लेंगे। तो देख सकते हैं आप ये नौ इंच है। अब यहाँ से हमने घेरे की लेंथ लेनी है, तो फर्स्ट लेयर की जितनी लेंथ थी मैंने उससे एक इंच एक्स्ट्रा ले लिया है, यानी बीस इंच की लेंथ पर मैंने घेरे की लेंथ को मार्क किया है। सभी मार्किंग करने के बाद अब हमने इसकी कटिंग कर लेनी है।
तो पहले हमने यहाँ इनको अच्छे से डार्क कर लेना है, इसके बाद इसकी कटिंग करेंगे। तो पहले कमर से कट किया, साइड से, और उसके बाद हमने इसको नीचे से कट कर लेना है। कट करने के बाद यहाँ देख सकते हैं ये वाली साइड जो है ये फोल्ड है, इसको कट करके दो में डिवाइड कर लेंगे और दोनों जॉइंट को नीचे के इस साइड में हमने सेट कर देना है। तो इस तरह से हमारा घेरा भी कट हो चुका है। इसके बाद देख सकते हैं आप नेक को मैंने फिनिश कर लिया है और इसके चारों तरफ एक कच्ची करके सिलाई लगा ली है, अस्तर को और जॉर्जेट फैब्रिक को सिक्योर कर लिया। अब हमने अपने नेक में लेस लगानी है, तो जो हमारे नेक की शेप है उसी के अकॉर्डिंग लेस लगा लेंगे। सो इस तरह से दो सिलाई के साथ मैंने नेक पर लेस लगा ली है। तो ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट था और बैक नेक को मैंने इस तरह से देखिए सिलाई लगाकर छोटे छोटे कट लगा लिए हैं। अब इसको ओपन करेंगे और कंधी जॉइन करेंगे। तो कंधी मैं कुछ इस तरह से जॉइन करूँगी। इसके बाद हम इसके ऊपर फ्रंट वाला पार्ट रखेंगे इस तरह से और यहाँ से हमने कंधी को इस तरह से अंडरग्राउंड सिलना है। सो आधा इंच का मार्जिन लेते हुए दोनों कंधियाँ सिल लेंगे। इसके बाद हमने इसको ओपन करना होगा। तो ओपन देखिए ये कंधी हमने अंदर अंडरग्राउंड ज्वाइन की है और जब हम इसको ओपन करेंगे तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा। इसके बाद हम इसके बैक नेक में किनारे पर एक सिलाई लगा लेंगे और साइड से भी बड़ी चाल करके कच्चा कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें साइड से फिटिंग भी लगा लेंगे। तो फिटिंग लगाने के बाद जो हमारा टॉप पार्ट है वो इस तरह से बिल्कुल रेडी हो जाएगा। अब हमने देखिए अपनी स्लीव ली है, तो स्लीव की मोरी मैंने फोल्ड करने के बाद यहाँ पर इलास्टिक लगा ली है। इलास्टिक लगाने के लिए हमने दो सिलाई लगाई है दोनों साइड के किनारे पर। इसके बाद स्लीव की हम फिटिंग लगा लेंगे और अपनी टॉप पार्ट के साथ ज्वाइन कर लेंगे। आप चाहें तो स्लीव कंधी ज्वाइन करने के बाद उसके बाद आप फिटिंग लगा लें, यानी खुला करके आप ये स्लीव लगा सकते हैं। तो मैं फिटिंग लगाने के बाद स्लीव को इस तरह से लगा देती हूँ। सो दोनों स्लीव हमारे आर्म होल के हिसाब से ही सेट होंगी। जितना भी कुर्ती का आर्म होल है उतना ही स्लीव का आर्म होल रख के हमने फिटिंग लगानी है और अपने टॉप पार्ट के साथ ज्वाइन कर देना है। तो लीजिए स्लीव लग चुकी है। इसके बाद हमने इसके फ्लेयर सेट करने हैं। तो पहले ये देखिए आप, ये मेरा फर्स्ट लेयर है यानी बड़ी वाली, दोनों की कमर हमारी बराबर है यानी घेरे की और टॉप पार्ट की। इसके बाद हम अपनी सेकंड लेयर लेंगे और इसके ऊपर इस तरह से कवर कर देंगे क्योंकि छोटी जो लेयर है वो ऊपर आएगी। इसके बाद आप देख सकते हैं जो हमारा घेरा है लाइनिंग वाला, उसको भी मैंने जॉइंट लगाकर साइड से फिटिंग लगा ली है यहाँ से। और इन तीनों घेरों की कमर का जो साइज़ है वो टॉप पार्ट के बराबर है और लाइनिंग वाले घेरे को भी मैंने हैम कर लिया है यानी फोल्ड कर लिया है। अब लाइनिंग वाले घेरे को हम इन दोनों घेरे की कमर की साइड से इस तरह से इंसर्ट करेंगे और ये अस्तर वाला पार्ट अंदर की तरफ कर देंगे इस तरह से। इसके बाद तीनों लेयर को मिलाकर यहाँ पर हमने एक सिलाई लगा देनी है इस तरह से, ताकि तीनों लेयर एक दूसरे के साथ सिक्योर हो जाए। अब हमने टॉप पार्ट घेरे के साथ ज्वाइन करना है। सो ये कुछ इस तरह से आएगा, ये देख सकते हैं आप। घेरे की कमर की साइड और टॉप पार्ट की कमर की साइड यहाँ इस तरह से बराबर होनी चाहिए। इसके बाद हमने देखिए इस तरह से यहाँ से हम टॉप पार्ट की कमर की जो साइड की फिटिंग है यहाँ से दोनों साइड में बराबर आनी चाहिए। अब यहाँ आधा इंच का दबाव लेकर पूरे घेरे में सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद घेरा हमारा जॉइंट हो चुका है। इसके बाद ये जो लेस है वो हम कमर की साइड में इस तरह से लगा देंगे फ्रंट और बैक में। तो इसके बाद अब देखिए जो घेरा है वो हमने प्लास्टिक थ्रेड से हेम करना है, यानी पीको करनी है। तो मैं प्लास्टिक थ्रेड वाली पीको कर लूँगी और इसी के साथ जो हमारी कुर्ती है वो कंप्लीट हो गई है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर दिया होगा। एंड इस वीडियो में कोई भी ऐसी बात जो आपको समझ नहीं आई है आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूँगी। एंड गाइज़ इस कुर्ती को जो मैंने अम्ब्रेला प्लाजो के साथ टीम अप किया है उसका वीडियो आप यहाँ एंड स्क्रीन पर टच करके देख सकते हैं। सो, इसी के साथ वीडियो कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.